लाशे पिछा दूगा लाशे हालो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ Realme X3 Super Jume एडीसन के बारे में जो कि इसके साथ दो फोन लोन्च होने वाले हैं एक होगा Realme X3 और एक होगा Realme X3 Super Jume तो इन फोनों में क्या है खास बात इन फोनों में खास बात यह है कि इसमें आपको 30W की फास चार्जिंग मिलेगी और 4230 इमिच की बेटरी मिलेगी जो कि काफी अच्छी बात है लेकिन प्राइच भी होना चाहिए अच्छी बीफ़जार के नीचे लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है यह कम से कम 232 20 2 के लेकिन होने वाला है दोके दोनो इस्मार्ट फोन क्योंके इसमें स्नाइब Б्रेगन का फ्रैट लेक्ता सब्सक्राइग भात 825-ро प्र्शेक और प्रोचे सोग्द है सब्सक्राइड जो की काफी अच्छा है the general caregiver के साथ में आएगा और काफी अच्छे एस्पेक्स लेके आता है केमरे के साथ में इसमें चार दूच्छे टॉटल से केमरे हैं चार पीछे हैं दो आगे हैं और इसमें जो ये प्रोसेसर है इसने ब्रेगान 8-6-855 बाला इसका जो एंटू वेंजमार स्कोर काता है पांच ला हमें तो न्यू गेमिंग एक्सपेरियंस मिल सकता है इस मोबाइल के साथ में और यहां पर 2.4 GHz पर इसे क्लोग किया गया है जो की काफी अच्छी बात है क्या कर सकते हैं है तो है और हम 120 GHz सूपर सूपर स्ट्रिवलाइशेशन डिस्पले मिलता है 120 GHz स्मूद डिस्पले देखने को मिलता है जो की डिस्पले एक्सपेरियंस भी काफी अच्छा हो सकता है क्लिक करने में आपको पसा चलेगा जब आप मोबाइल यूज करेंगे तो और आगे बढ़ते को देखें तो इसमें 30W की फाफ्ट चार्ज डॉट चार्ज इसका नाम क्या है डॉट बैटरी की बात करें तो 4200 mAh की बैटरी है दोस्तो 4200 mAh की बैटरी है 30W की फाफ्ट चार्जिंग है तो अपनवान लगा सकते हैं कि आपको 55 मिनट में फूल चार्ज कर देगा ऐसा कंपनी का बताया हुआ है और इसके सभी स्पेसिफिक ऐसा नेवम फीचर्स माध्यम से तो अगर आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वहीं पर आगे देखें तो चार्जिंग स्पीट भी दिखाया गया है जो कि ऐसा यह लोड़ा ला सुन और मैंने इन्हें एक पुरुसकार दिया था जो कि नंबर वन क्वाल्टी स्मार्ट फोन ब इसका डिस्प्ले डिस्प्ले की बात करें तो इसका डिस्प्ले जो है 6.6 इंच का होने वाला है अब पता नहीं सुपर होगा यह सुपर एमुलर्ड होगा या LCD होगा या HD प्लस बाला होगा ज्यादा जानकारी के लिए आप लोग डिस्प्सन जरूर चकीजिए क्योंकि मै तुम सेर मेरी हो और किसी की नहीं हो सकती हम तोनों के बीच अगर कोई आया तो सम्तों वह मार गया